दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपके खेत में जो गेहूं की फसल खड़ी है, जिसके अंदर बालियां निकल चुकी हैं, दाने बनने शुरू हो गए हैं, उस फसल के अंदर आप ऐसा क्या करें कि आपके खेत में पर एकड़ का तीन से चार quintal या पांच quintal तक गेहूं का उत्पादन बढ़ जाए। एक चीज तो ये समझेंगे। दूसरा, जितनी भी फसल पानी की वजह से, हवा की वजह से, किसी भी वजह से हमारी गेहूं की फसल गिर गई है, उसके लिए हम क्या काम करें, यानी कि उस गेहूं की गिरी हुई फसल का भी बढ़वार होती रहे, उसके अंदर भी अच्छा दाना बनता रहे और उत्पादन आपको ज़्यादा मिले, इसके लिए हमें क्या करना है, ये दोनों चीज़ें आज हम समझेंगे। देखिए, एक अच्छे किसान में, जिसके यहाँ पर अच्छे तो सभी किसान होते हैं, लेकिन जिसके यहाँ पर ज़्यादा उत्पादन होता है उस किसान में और सामान्य किसान में यही फर्क होता है कि आप लोग फसल को जब बोते हैं तो पूरी ताकत लगा देते हैं, लेकिन जब उसका पीक टाइम आता है, जब उसके अंदर दाना बनना शुरू होना है, गेहूं की कितनी भी ग्रोथ हो उससे अपना क्या लेना देना, बेसिक तो ये है कि गेहूं की बाली के अंदर दाना कितना बन रहा है, तो उस टाइम में हमें संभालना चाहिए। और एक बढ़िया पढ़ा लिखा अच्छा किसान जो उत्पादन ज़्यादा लेता है वो पीक टाइम में संभालता है, हम लोग पीक टाइम में नहीं संभालते। तो अभी गेहूं का पीक टाइम है, अब आपको गेहूं को अच्छे से संभालना है। एक दो चीजें जो मैं बताऊंगा उनको आपको जरूर कंसीडर करना है, उनके ऊपर आप वर्क करके देखिए, आपका जो गेहूं का उत्पादन है वो बढ़ेगा। तो दोस्तों, मैं बताना शुरू करूं उससे पहले बता दूं कि आप देखना शुरू कर चुके हैं ABC INDIA और मैं हूं Amit Bhobhia. तो दोस्तों, आपको बता दूं, सबसे पहले आपके खेत में जितनी भी गिरी हुई फसल है उसके लिए आपको एक काम करना है। आपको सबसे पहले तो 250 ग्राम कार्बनडिज्म की Spray करनी है, 150 ग्राम बोरोन की Spray करनी है, एक किलो एनपीके यानी जीरो बावन चौंतीस की Spray करनी है। और ये जो डोज मैंने बताई ये एक एकड़ की है। आपकी इच्छा है कि आप पूरे खेत में करना चाहते हैं या फिर जितना वो गिरी हुई जगह है वहां पर करना चाहते हैं, जितनी जितनी जगह गिर गई है उतना करना चाहें तो डोज को एक एकड़ की कैलकुलेशन के हिसाब से थोड़ा कम कर लीजिएगा। अब रही बात कि इससे होगा क्या, इससे जो पौधा गिर गया है, स्ट्रेस में है, उसको ताकत मिलेगी और वो पौधा रेगुलर जैसे बीज बना रहा है, अपना सीड बना रहा है, वो सारे काम करता रहेगा, फंगस नहीं लगेगी। फंगिसाइड कार्बनडिज्म की जगह और भी यूज कर सकते हैं। इससे दाना मोटा होगा, दाना बड़ा होगा, दाने का वेट अच्छा होगा, दाने की चमक अच्छी होगी, उत्पादन इससे बढ़ेगा। तो गिरी हुई फसल को यूं ना समझें कि अब तो ये खराब हो रही है, नहीं, उसके ऊपर प्रॉपर वर्क करें। जो चीजें मैंने बताई इनकी Spray जरूर करें। दूसरी चीज, खेत के अंदर आप जाएं, मिट्टी जो है खेत की उसको उठाएं, लड्डू बनाएं। अगर मिट्टी का लड्डू बन रहा है तो आप समझ लीजिए खेत में नमी है, पानी लगाने की आवश्यकता नहीं।
अगर मिट्टी का लड्डू नहीं बन रहा तो आपको पानी लगाना ही होगा। पानी जब भी लगाएं हल्का लगाएं, बहुत हल्का हल्का पानी लगाएं ताकि फसल गिरे नहीं। और आपको एक छोटी सी चीज़ मैं पहले भी बता चुका हूं, आज फिर बता देता हूं, धरती के ऊपर आने वाला कोई भी इंसान, कोई भी जानवर, कोई भी पेड़ पौधा हमेशा चाहता है कि उसका अस्तित्व बचा रहे। और अगर स्ट्रेस में फसल होगी, क्योंकि अब गर्मी आने लग गई तो गेहूं स्ट्रेस में आनी शुरू हो जाती है, और ऐसे में वो जल्दी दाना बनाएगी तो आपका उत्पादन गिरेगा। क्यों? जल्दी बनाएगी उतना छोटा दाना बनेगा, इसलिए वो स्ट्रेस में ना आए। आप लोगों को चाहिए कि आप जो है अच्छे से खेत में नमी बरकरार रखें और जिससे आपकी जो दाना बन रहा है बन रहा है उसके अंदर बाली के अंदर वो प्रॉपर बने, अच्छा डिज़ाइन हो और उससे फिर जो है आपका उत्पादन भी बढ़े। पानी नमी बरकरार रखें और दूसरा ये जो मैंने बताया इनका इस्तेमाल करें, इससे आपके खेत में उत्पादन बढ़ेगा। खैर दोस्तों, और भी कई वीडियो हमारी दिखाई दे रही होंगी, वो भी ज़रूर देखें। देखते रहिए ABC india.